ये मोटी आंटी जो है, ये जो दीदी जो है ना, ये एक तरफ में खेल रही होती है sushant singh rajput के केस के साथ में, लोगों के इमोशन के साथ में, और दूसरी तरफ में आकर के जब रिलीज होता है सड़क टू, उसके ठीक दो से अढ़ाई घंटे के बाद ही आ जाती है सड़क टू का रिव्यू लेकर के। इन्होंने सिर्फ और सिर्फ सब्सक्राइबर एंड व्यूज के लिए ये काम किया है। जैसे मैं बात कर रहा हूँ suraj kumar की, उसने ये चीज कह दिया था कि मैं सड़क टू नहीं देखूंगा और ना ही इसका आकर के रिव्यू करूंगा। तो ये मोटी आंटी ने सबके जज्बातों के साथ खेला है। एंड मेरा सबसे पहला सवाल कि आंटी जी कब मिलने वाले हो? आपने कभी बाप बाप का गेम खेला है या फिर शर्म करो शर्म करो का गेम खेला है, या कभी ऐसा गेम देखा भी है क्या? अगर आपने नहीं देखा है तो इतना समझ लो कि भाई आप ऐसे लोगों से बच चुके हो जो कि आपके जज्बातों के साथ खेलना बहुत अच्छे तरह से जानते हैं। आज मैं एक ऐसे इंसान के बारे में बात करने वाला हूं जिसको मैं पर्सनली मोटी आंटी कहता हूं। ये बंदी ने जो है स्टार्टिंग में लड़कों के जज्बातों के साथ खेला और जब लड़कों के जज्बातों के साथ खेलने के बाद इनका फायदा हो गया तो अब फाइनली जो है लोगों के एक रियल जो जज्बात होते हैं किसी को भी ले करके, वो जज्बात के साथ भी खेलना शुरू कर दिया है। मैं किसके बारे में बात कर रहा हूँ ये चीज़ सबको समझ में आ गया होगा, और अगर आपको नहीं समझ में आया तो ये वो इंसान है जो बॉलीवुड के साथ में देशभक्ति को भी जोड़ना बहुत अच्छे से जानती है। पहले इनके चैनल का नाम कुछ और था, लेकिन अभी फिलहाल में इनके चैनल का नाम हो गया है filmi indian. और ये आंटी जो है ना हमें हर बार धोखा देते आई है। अब आप कहोगे कि भाई हर बार किस तरह से धोखा दिया होगा इसने, हर बार इसने हर वीडियो में धोखा दिया है। धोखा ये है कि भाई वीडियो के एंड पे पहुंचते ही कहती है कि अगर आपको कोई भी शिकायत हो तो मेरे इंस्टाग्राम या फिर एफबी अकाउंट पे वहाँ पे पहुँचो, वहाँ पे पहुँच करके आप मुझे कमेंट के जरिए शिकायत कर सकते हो, या फिर करिए थोड़ा सा इंतजार, बहुत जल्द मिलूंगी आपसे। यहाँ तक सुनने के बाद ऐसा लगता है कि ये बंदी जो है पर्सनली मिलने वाली है लोगों से, मतलब एक मीट जो रखा जाता है उस मीटअप पे जाकर के मिलेगी हमसे, लेकिन ऐसा नहीं होता है। अगला ही जो वर्ड होता है वो वर्ड के साथ खेल जाती है कि मिलूंगी बहुत जल्द आपसे अगले वीडियो में। सीधा बोल देना भाई मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जो भी बोलना है बोल दे, लेकिन नहीं, ये खेलती है। अब यहाँ पे बाप बाप और शर्म शर्म का अगर गेम बोला जाए ना बॉस, तो ये अपने वीडियो के थंबनेल के साथ में इतना मस्त खेलती है ना बॉस कि आप सोच भी नहीं सकते और आपको पता भी नहीं चलता ये कितना स्मार्टली आपके माइंड के साथ में खेल जाती है। इसके बाद से इन्होंने खेलना क्या शुरू किया पता है कि थंबनेल थंबनेल खेलते हैं। यहाँ पे हर जगह पे जाकर के लिखती है ये इस मूवी का भी बाप है, असुर का बाप, गेम ऑफ थ्रोन का बाप, एक और असुर, मतलब इस तरह से शुरू कर दिया। फिर इनके चैनल पे एक और नया मुद्दा आया जिसका नाम था karan johar। उस वक्त तक karan johar उतने ज्यादा हाइट पे भी नहीं थे जितना हाइट पे इन्होंने लेकर के आए। यहाँ पे हाइक ये था कि भाई student of the year, student of the year से इनको मिल गया क्या, अनन्या पांडे एंड karan johar। इसके बाद से इनके किसी भी रिव्यू के अंदर में जाओ और जा करके देखना, आपको जो है karan johar का नाम मिलेगा ही मिलेगा, भले से उस मूवी के साथ में इनका कोई कनेक्शन हो या ना हो, पर इनको जोड़ दिया जाएगा, जो कि भाई लोगों को बहुत ही ज्यादा इंटरटेनिंग लगने लगा था। फिर अचानक से जो है बॉलीवुड में हादसा हो गया जिसको देख करके हम सबके सब हिल गए और हमारे दिल में बस एक ही ख्वाहिश जगी कि भाई इनके केस को अच्छे से हैंडल किया जाना चाहिए और जो कि पुलिस जो है इसमें बहुत देरी लगा रही है। तो हमने मांग की सीबीआई की, और सीबीआई मांग जैसी हुई उसके बाद से साठ दिन के बाद, दो महीने के बाद में ये चीज़ शुरू हो गया इस दो महीने के अंदर में इस दीदी ने जो है ना बहुत अच्छा मचान मचाया अपने चैनल के अंदर में। ये अपना एक वीडियो लेकर के आई जिसमें karan johar और sushant singh rajput थे। इनके चैनल पे वैसे भी karan johar का टॉपिक बहुत ज्यादा हिट चलता है और वहीं पे तड़का लग गया भाई अभी के सिचुएशन का। और इन्होंने सीरियसली तड़का का नाम इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि इन्होंने सिर्फ और सिर्फ सब्सक्राइबर एंड व्यूज के लिए ये काम किया है। आप बोलोगे भाई सभी लोग तो इस पर वीडियो बना रहे हैं, आप ऐसा कैसे बोल सकते हो? मैं आपको एक चीज बता दे रहा हूँ, sushant singh rajput के लिए हर किसी ने आवाज उठाया, लेकिन इस मैडम ने सिर्फ और सिर्फ व्यूज के लिए आवाज उठाया है। तो भाई यहाँ जितने भी बड़े बड़े क्रिटिक्स हैं ना, जो भी पब्लिक रिव्यूअर बने हुए हैं या फिर जितने भी बड़े बड़े क्रिटिक्स हैं, उन्होंने सड़क टू को देखना जरूरी भी नहीं समझा। अब ये बड़े क्रिटिक्स का मतलब ये मत समझ लेना कि कोई नहाता है और कोई कुछ और है। मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ किसकी, जो कि पब्लिक रिव्यू करते हैं, जो कि अपना ऑनेस्ट एक रिव्यू रखते हैं, उनके बारे में बात कर रहा हूँ। जैसे मैं बात कर रहा हूँ suraj kumar की। suraj kumar जो है बॉलीवुड की इतनी फाड़ा है ना भाई इस सुशांत सिंह केस के बाद में कि मानो कि उसका दिमाग हिलसा गया हो। वो खुद अक्षय कुमार का फैन है, लेकिन उसने अक्षय कुमार की भी बैंड बजा दी। सलमान खान से बिना डरे हुए सलमान खान की भी बैंड बजाई। एकता कपूर से धमकी आने के बाद भी suraj kumar ने जो है वीडियो कंटिन्यू बनाया है, लेकिन उसने ये चीज कह दिया था कि मैं सड़क टू नहीं देखूंगा और ना ही इसका आकर के रिव्यू करूंगा। लेकिन ये मोटी आंटी जो है, ये जो दीदी जो है ना, ये एक तरफ में खेल रही होती है sushant singh rajput के केस के साथ में, लोगों के इमोशन के साथ में, और दूसरी तरफ में आकर के जब रिलीज होता है सड़क टू, उसके ठीक दो से अढ़ाई घंटे के बाद ही आ जाती है सड़क टू का रिव्यू लेकर के। अब देखो यहाँ पे लाने का रीजन क्या था, यहाँ पे मैडम को मिला था 12 मिलियन व्यूज और इस वीडियो को बनाने के बाद में उनको उम्मीद थी कि और भी ज्यादा व्यूज मिलेंगे। भाई ये जो कांड इन्होंने किया है ना, इसके पीछे में बस एक ही कारण था, पैसा और व्यूज। जबकि suraj kumar भी ये चीज कर सकता था, वो भी अगर करता तो एक वीडियो के ऊपर में कम से कम दो से तीन हजार रुपया छाप जाता था। लाखों में व्यूज आते हैं उनको भी और उनको भी लोग बहुत ज्यादा फॉलो करते, पर उन्होंने ना ही ये मूवी देखा है और ना ही रिव्यू किया है। पर यहाँ पे ये मोटी आंटी इस चीज से बाज ही नहीं आई है। अब इनका ना एक गेम और बता देता हूँ, अगर आपको यहाँ तक भी ये लगता है कि she is genuine, तो मैं आपको एक चीज क्लियर कर देता हूँ। आप खुद सोच करके देखो, यहाँ पे इतने बड़े बड़े क्रिटिक्स बैठे हुए हैं और जो कि खास करके टीवी से आए हैं यहाँ पे यूट्यूब पे, उनका तक आपको फॉलोअर इस लेवल का नहीं मिलेगा जितना इनका फॉलोअर मिलेगा आपको। इनका फॉलोअर पिछले डेढ़ साल के अंदर में बन गया है 1.5 मिलियन से भी ज्यादा, और इनका सब्सक्राइबर बेस देख करके भाई सबका दिमाग हिल जाएगा। अब बोलोगे यार ये कैसे मुमकिन है? देखो सबसे पहले इन्होंने अपनी जवानी की फोटो को अपलोड कर करके लोगों को, मुँह से गाली ही निकलेगा, तो लोगों को उल्लू बनाया अपनी जवानी की फोटो लगा लगा के थंबनेल पे, ठीक है। तो उन्होंने उसी फोटो को इस्तेमाल करते हुए अगले कई सारे वीडियो में वो फोटो चिपकाए। फिर धीरे धीरे जवानी जाने लगी, मोटापा आने लगा। उसके बाद से मैडम ने क्या किया, अपने मुंह के ऊपर में हाथ रख करके चश्मा को हल्का सा दिखाते हुए और साइड में लिख दिया शर्म करो बॉलीवुड। उसके बाद से हर रिव्यू के साथ में लिख दिया इस मूवी का बाप, इस सीरीज का बाप। लेकिन उसके अलावा जो मैडम टैग डालती है ना, वो सारा टैग क्या होता है पता है? जितने भी ट्रेंडिंग टॉपिक होते हैं, जैसे कि इनके हर रिव्यू के अंदर में karan johar, अनन्या पांडे, नेटफ्लिक्स और आने वाले कोई भी मूवी अगर ट्रेंडिंग पे है या फिर जिसके सवाल ज्यादा से ज्यादा उठाए जा रहे हैं या फिर किसी भी स्टार के ऊपर में सबसे ज्यादा वीडियोस बन रहे हैं, उन सारे वीडियोस का टैग उठा करके यहाँ पे डाल देती है। और उसके बाद से आप देखो इनसे भी ज़्यादा व्यूज़ वाले वीडियो आपको यूट्यूब में सर्च मारने पे दिखेंगे, लेकिन इनका कम व्यूज़ होने के बावजूद भी पहला तीन वीडियो में कैसे दिख जाता है, टॉप थ्री वीडियो में दिखता है मैडम का वीडियो, और जबकि इनका व्यूज़ भी कम होता है। यानी ये पूरी तरीके से अपना टैग, डिस्क्रिप्शन और टाइटल के साथ में खेल रही होती है, और थंबनेल तो यार माशाल्लाह है ही। अब अगर नेक्स्ट टाइम आप देखने जा रहे हो तो इनसे नीचे में पूछ लेना भाई, जैसे कि मैं तो पूछ ही लेता हूँ कमेंट सेक्शन में कि भाई इस मूवी के साथ में karan johar का क्या लेना देना था, या फिर इस मूवी के साथ में अनन्या पांडे का क्या लेना देना था, या फिर ट्रेंडिंग टॉपिक के उस पर्सन के साथ में इस मूवी का या इस सीरीज का क्या लेना देना था जो आपने धड़ल्ले से बक दिया। अब जैसे मैं इस वीडियो के अंदर में भी अगर मैं बोल दूं sushant singh rajput, कंगना रनौत, या फिर सीबीआई इन्वेस्टिगेशन, या फिर सुसाइड और मर्डर, ऐसे करके मैं अगर डाल दूं तो शायद ये वीडियो भी ट्रेंड कर जाए, लेकिन नहीं, इसको स्पैमिंग कहते हैं। और कुछ टाइम के बाद ये स्पैमिंग का असर इतना गंदा होता है ना कि लोग फिर ऐसे ही वीडियोस बनाते हैं। व्यूज तो आ रहे होते हैं लेकिन वहां पे आपका जो ना एडवर्टीजमेंट मिलना बंद हो जाता है, जिसकी वजह से लोग फ्रस्ट्रेट होकर के एक के बाद एक सेम टॉपिक पे वीडियोस बनाते जाते बनाते जाते हैं और उसका कोई लेना देना नहीं होता उस टॉपिक के साथ में, लेकिन फिर भी वो बनाए जा रहे होते हैं। तो ये मोटी आंटी ने सबके जज्बातों के साथ खेला है। एंड मेरा सबसे पहला सवाल कि आंटी जी कब मिलने वाले हो? हाँ, आप हर वीडियो में कहते हो कि शिकायत अगर करनी हो तो आप मेरे इंस्टाग्राम पे जाकर के भी शिकायत कर सकते हो, या फिर कीजिए बस थोड़ा सा इंतजार, मिलूंगी बहुत जल्द, और उसके बाद से मतलब के एल पी डी कर देते हो आप। सीरियसली कह रहा हूँ, आप के एल पी डी करने वाली पहली ऐसी यूट्यूबर मिली हो जो कि के एल पी डी करती हो। वैसे तो यार गोल्ड डिगर वाले भी करते हैं। I think इतना समझाना काफ़ी हो जाएगा, अगर समझ में नहीं आया हो तो बता देना, पार्ट टू लेकर के बहुत जल्दी आऊँगा। आपको वीडियो कैसा लगा, आपको समझ में आया है या नहीं, कुछ टेक्निकल चीज़ों का भी यूज़ किया है मैंने इनको एक्सपोज करने के चक्कर में, अगर आपको नहीं समझ में आया तो प्लीज़ यार कमेंट सेक्शन पे जाकर के बताओ, और जिनको समझ में आया है वो भी ज़रूर बताना। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, tata, bye bye, sayonara and hasta la vista.